ठीक है मैं यह फरत दिख रहा है आपको साथ करवे चर्की तो प्रॉडम इनको है यह इसमें दढ़ दोता है हाँ इसलिए इसलिए आपको सब दिख रहा है ठीक है सबसे पहले आप यह देख लीजिए यह हलका सा उठा हुआ है यह थोड़ा सा डाउन है तुम्हें इस प्रॉब्लम है इसमें यह इसलिए डाउन है इसमें थोड़ा पेन है इसलिए उपर की तरफ आया हुआ है तुम्हें इस सर्वाइकल इनको है ठीक है आप बहुती है फिर मैं बैक क्यूटिट में देता हूँ टी-शिट आप निकाल दें लिए तुम्हें रखो प्रॉब्लम हो बैट पर बढ़े लिए अच्छा उपर आप तो कहा कहा पेन आता है आपको यह यह रोने हाँ यह यह पूरा ठीक है यह पूरा ठीक है दोने हाथ उपर उठाएगे उपर उठाएगे तो इनको नहीं है ठीक है फ्रोजन शोल्डर तो इनको नहीं है ठीक है अब जो हम कर रहे है वो सर्वाहिकल का टीटमेंट दे रहे हैं एट खर्वाओ शोल्डर तो अग्रवाद शोल्डर शोल्डर रहे हैं अब हमने पहले सर्वाइकल बताया था आपको ठीक है सारा यह आपने डाइग्नोस करी लिया है बता भी दिया है इनोंने सर्वाइकल है हलका सा यहां स्वेलिंग है इनको ये रिए हो इतने है ठीक है यासे मैंने पहले बताया है आपको ठीक है आप छोड़ जैसे ठीक है यहीं से लेंचे है आप असविर था था घृद्ट शिलिए है पॉप पॉप चुटाना इसमें के लाटो जीज शाओ पॉप झाल इसाओ पिछेलाई आए गादंग यहाँ में आए जिसे लाई आए आगे कीजिये पिछेलाई आगे कीजिये आगे कीजिये इची लेई एए यह चुका है साइक से उपर की तरफ कीजिया इची लेए एँ अद्टोर्ष अच्पर इच्छें जिप इच्छें प्रश्य घुटा इस हादा डिएग्नोस तमने करके बताई जिया रहा है किस में डिएग्डाफ को अंसरो आप करने हैं अइन ही बताई गए रहा है तो अजय कुछ लिए तो अजय कर दो और फोने दो नहीं जो दो आए जो और बदातना है हम जो चेंज जाला डीच एलाए बड़ा है, बड़ा है, बड़ा है, छीक, हुआ है तो आप इसका धियान रखें तो आप इसका धियान रखें तो आपको पहले भी मने बता दिया है बता किसी प्रख़ोथ थी यह ध्न like उतना ही का लाया हम से ही जादा निकल डियी है too विकर लेगल अपड़ें लेका उ बुषाएं यह धिया लेगा इंब आप अपने विधाया पामें अपना कीिरें सबर्स Ьर काई अरा को जाता है ठीक है, पूरा ही है वहाँ ठीक है, यह यहां से टॉकसिंज ज़िल के मैंस, यहां भी थोड़ा से मिलेगा आपको, ठीक है अपर जब लगा रहे हैं तो दर्ग हो रहे हैं हाँ हाँ, पैशेंट पर यह भी बता है यह पहलो हो गज़ा है स्पेशंट इनज भी आ तो से मज़ा है तो यहां हो सक्षिंट गता है नहीं बना हुआ तो जैसे पान कम होटा है आपको पता चल जाएगा तुरंट पेंगा कम उगया कि रह लेकिन पिशेंट ये कह रहा है कि मुझे रात को आता है ठीक है तो डाइग्नोस तो हमने करी दिया है लेकिन आप ध्यान दखें रिलीफ मिली गहीं मिलेगे ये रौब्लम है क्या लेशा है आपको अप्राइकल की विए से घर्धन में नर्व का मप्रेशन रहा है जो नर्व आपके शोलडर से निकल के नीचे जाती है तो यहां का प्राइशन सीधा आपको शोलडर में पेन लेके आए है पिल्लो आप जादा यूज़ करते हैं नहीं करते हैं करवट से लेटते हैं सीधा लेटते हैं कभी कभा ये करता है कि पेशेंट डॉक्टर ने मना किया पिल्लो लगने के लिए कि अगर पेशेंट करवट से लेट रहा है तो कंप बाल सरी है फिल यूस करना पिल लैस्ट और बालस के लिए इतना पुंआ होना चाहे है तो भी नहीं होना चाहे है ठीकां तीन से चार इंची का होना ही जाहिए ताकि एक balance बना रहे है जो curvature है वो सीधा रहना ही चाहिए अगर patient कहता है maximum में जाधा सीधा ही लेटता हूं तो उसको अब बोलो avoid करे आप पिल लो सल्दी वाजे से अब सो गया है अब साई में सोता हूं तो तकेया भी मैंने जीन किया हूं तो तकेया भी उत्न ही balance कि इसको ते कुशे लिए यहां कपअपर भी जहांसे पिश ने बता दिया है यहां कर लगा सकते हैं लेकिन यहां वेक्यूम जादा नहीं करना है इसका अध्यान करना क्योंकि इसका effect सीधा face पे भी जाता है कुछ patient हो वो face पे swelling भी आ सकती है इसका ज्यादा वो देखना है कि patient consistence का है इसलिए आप हलका ही vacuum करें इतना ही treatment दे आप बहुत ज्यादा ना दे इसमें आप चाहें तो taping भी कर सकते हैं marinate भी कर सकते हैं जैसे इनको ये toxins निकला है ये आज कम निकला है हो सकता है कल भी इनको बुलाए जाए तो कल और भी जादा निकले तो जैसे ये सारा बहार हुआ उस दिन से इनको एकदम pain लेक हो जाएगा पर टॉक्षिन निकला के वो तो दिखा ना निकला कहा है निकला मन्स नोट कला हो जाएगा ये अंदर से सुपरफिशल मस उस पर आता है स्कीन पर वो धीरे धीरे बॉड़ी उसको यूरीन से पास कर देती है अब यहां के तो यूरीन से निकल जाएगा निकल जाएगा अंदर से जो अंदर से जो blockage है वो टॉप पे ले आएगा हम उसको और ये जो है यूरीन के सारे हाँ अब यस ठीक है एक चीज और आपको मैं बता दूँ आप यह देखरे है यहां पर फॉड़ा प्लैक तो मिस इस शू कर रहा है कि यह मिलेगा इनको ठीक है यह पर्मानेंट क्योर करेगा इनको पर्मानेंट रिफ मिलेगा ही मिलेगा ठीक है पर्टिवर्ट टाइम फायर कपिंग किया है और फिर यह किया है तो पहले कोशिश करो फायर करके उस पर्टिवर्ल लोकल एरिये को थोड़ा सॉफ्ट कर लें इसके बाद आप ड्राय कपिंग करें ठीक है आगया और भी आजएगा लेकिन अब भी आज इतना गाना है ठीक है यह रखिए इस साइड भी फायर कपिंग करके ठीक है तो यह मैं इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि यह अधिया हमने थोड़ा सा फायर कपिंग करके सॉफ्ट कर अधिया है आपकी बैक में तो करवेचर है ही नहीं है बहुत पहुत है है तेलबॉन में है यह वह पुरा क्लियर हो रहा है ना आपका करवेचर तो खराब ही है अब आप बैठते हैं नहीं है नहीं बैठते हैं बैठते हैं बैठते हैं वह लेकिन करवेचर ही पे रहा है आपको खराब है मताब वहां पे टच्छ करोगे तो भाव से लगता है है वह नॉर्मल है या मेरे के साथ है नहीं नॉर्मल नहीं है आपके साथ नहीं है वह नॉर्मल है यह सबको होता है इस तर यह भी आपको फायर कपिंग करके इस एरिये को हलका सॉफ्ट कर लेना है कोशिच करें थोरा सीधा दाटनी के बैट पारें यहां डब रहा है वह उसी लिए आ रहा है कि इनका करवेचर बैक का मैंने बताया है करवेचर सहरा खराब हो से स्वाएकल से जंड बंदर आता है? बिलकुल आता है रहा है दो कोरेटरी लेफर के लेकाबले بटेब्स आपको कंपेजेवर है यहाँ यह जैसे की मैं मैं कुललागा तुम्रह आपको कापी अक्टिव काप्डिव रहता हु के इंजा है तो प्रॉब्लम जादा इनको लेफ्ट साइड में जाद है जाद है जाद है